Hello friends and welcome to my YouTube channel GeniusExpert। और आज हम सॉल्व करने वाले क्वेश्चन क्वेश्चन में आपको क्या है, एक बैलून दिया हुआ है, ठीक है, उसमें एयर भरा हुआ है, आपको उसका वॉल्यूम दिया है कैपिटल वी और वो जो है ग्रेजुअली इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। Find the rate of increase of volume, जैसे वॉल्यूम बढ़ रहा है विथ रेस्पेक्ट टू यहाँ पे रेडियस दे रखा है, ठीक है, with radius r when r equals to two units, r हमें टू लेना है, ठीक है। मतलब क्या कि जो बैलून है आपका, जैसे यहाँ पे बैलून हो गया सपोज, तो ये जो बैलून है इसका कहीं से भी आप लो, ये रेडियस क्या होगा, सब तरफ से सेम होगा क्योंकि ये स्फेरिकल शेप बनाता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या होगा, आर जो है हमारा टू यूनिट्स है। तो यहाँ से आप आपका देखिए क्या होगा, सबसे पहले तो यहाँ पे वॉल्यूम, वॉल्यूम का जिक्र किया गया है तो हमें वॉल्यूम पहले लिख लेना है, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल, अगर आप स्फेरिकल लिखते हो तो आपको याद रहेगा कि ये किस शेप का है, ठीक है। अदरवाइज अगर आपको याद है तो डायरेक्टली आप लिख दो बैलून, ठीक है। तो volume of spherical balloon four by three pi r cube, ये आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए वॉल्यूम का, ठीक है। तो ये हम लोग छोटे क्लासेस से ही पढ़ते आ रहे हैं मेंसुरेशन का चैप्टर में, मैथ्स में, तो ये आपको जनरल सा टर्म है, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला, ये आपका है फॉर्मूला। तो अब यहाँ से आपका देखिए, ये यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको बोल रहा है कि find the rate of increase of volume, यानी कि रेट आपको निकालना। अब यहाँ से देखिए rate of change, change of, ये सब का मीनिंग क्या है, देखिए अलग अलग मीनिंग है। अगर आपको दिया हुआ है कि चेंज ऑफ या चेंज इन मोमेंटम, ठीक है, ऐसा कुछ, देखिए ये एक एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको बता रहे हैं। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, M two V two minus M one V one, ठीक है, यानी कि फाइनल माइनस इनिशियल ये हो जाएगा, ठीक है। इसको हम बोलेंगे क्या, चेंज इन मोमेंटम, यानी कि चेंज बोलेंगे। यानी कि आप सीधा समझिए, यहाँ पर जब आपको चेंज बोला जाएगा फाइनल माइनस इनिशियल करना है आपको बस। अब यहाँ पे अगर आपको बोला जाए रेट ऑफ चेंज, ठीक है, रेट ऑफ चेंज, अब वो रेट ऑफ चेंज में क्या करते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल तो करेंगे, बाई में हम टी करेंगे, यानी कि टाइम को क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। अब ये जरूरी नहीं कि हर वक्त आपका टाइम से ही डिवाइड हो, हो सकता है आर से डिवाइड हो, भी से डिवाइड हो, कोई ऐसा आपको दे रखा होगा उससे आपको डिवाइड करना होगा, ठीक है। ये रेट ऑफ चेंज होता है जिसमें आपका डिवाइड का सिस्टम होता है, ठीक है। अब यहां से आपको देखिए क्या करना है, आपको रेट ऑफ इंक्रीज निकालना है, कितना बढ़ रहा है उसका रेट निकालना है, ठीक है। तो बेसिकली हमें डिवाइड वाला सिस्टम। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ध्यान क्या देना है आपको, ये वॉल्यूम तो हमारा हो गया ना, तो यहाँ से आपका लिख देंगे हम, पहले तो रेट निकालना है हमें, तो यहाँ पे the rate of increase, increase of volume, और वॉल्यूम है हमारा capital V that is with respect to radius, ठीक है। विद रेडियस भी लिखोगे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पे विद रेस्पेक्ट टू रेडियस, ठीक है, आर। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, ये जो है आपका दिया हुआ है। अब आपका देखिए यहाँ से क्या होगा कि आपको जो है भी को पहले लिखना है, रेडियस यानी कि आर को बाद में लिखना है, भी बाय are ऐसा कुछ, ठीक है। देखिए अब इससे क्या आपको समझ में आता है, ये जो है आपका, अब एक चीज देखिए, अगर आपको कभी भी बोला जाए, कभी भी कि कोई एक रूम है सपोज, या कोई एक बिल्डिंग है, उसका कोई एक पार्ट निकालने, ठीक है, उसका एरिया निकालने, उसके एक रूम का एरिया निकालने, पूरे बिल्डिंग में से कोई एक रूम का एरिया निकालने, तो आप क्या करोगे, इंटीग्रेट करेंगे। एक पार्ट निकालना में तो इंटीग्रेशन यूज करते हैं। अगर हमें इस एक पार्ट का एरिया पता हो और पूरे बिल्डिंग का पता करना है पूरे का, तो हम क्या करते हैं वहां पे डिफरेंशिएशन करते हैं। इसको ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें बैलून का क्या निकालना है आपको, वॉल्यूम इंक्रीज करता हुआ, यानी कि यहाँ पे बढ़ रहा है, यानी कि पूरे का निकालना है, तो यहाँ से डिफरेंशिएशन होगा, ठीक है, डिफरेंशिएशन हो जाएगा, वरना आप बिना डिफरेंशिएशन के कैसे यूज करोगे। वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, मास इंटू, देखिए आपका डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास बाय वॉल्यूम, है ना। तो यहाँ से आपको डेंसिटी आपको दे नहीं रखा है और ये हमें जरूरत भी नहीं है बैलून के केस में। तो जब आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ से ये फॉर्मूला होता है और यहाँ पे हमारा यूज होगा नहीं, डेंसिटी जो है हमें नहीं दे रखा है और निकाल भी निकाल भी नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे मास नहीं दे रखा, ठीक है। तो यहाँ से आपका देखिए क्या होगा कि ये जो है आपका फॉर्मूला यूज नहीं हो पा रहा है, तो हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन यूज करेंगे, सिंपल। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, D V by D R, ठीक है। हमें volume with respect to radius रखना है, तो हम पहले वॉल्यूम को लिखे फिर रेडियस को लिखे, ठीक है। अब यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, सबसे पहले देखिए भी, भी को, भी क्या है आपका, ये पूरा पार्ट, ठीक है, ये पूरा भी है, तो हम लिख देंगे इसको four by three pi R cube, ठीक है, ये पूरा हम लिख देंगे। अब यहाँ से आपका देखिए क्या हो जाएगा, बाय में आपका डी आर रहेगा, ठीक है। अब यहाँ से अब आपका देखिए क्या होगा, डिफ्रेंशिएट होगा। इसको कैसे लिखेंगे अब आगे यहीं पे देखते हैं। यहाँ से देखिए आपका डिफ्रेंशिएशन करेंगे हम, तो four by three, four by three आपका क्या एक नंबर है, तो हम उसको बाहर निकाल लेंगे क्योंकि वो एक वेरिएबल के साथ लगा है। तो देखिए कोई भी अगर नंबर जैसे आपका two x to the power five ऐसा कुछ भी है एग्जाम्पल के तौर पर कि, तो आप क्या करोगे उसको इस टू को बाहर निकाल लोगे, ठीक है।
बाहर निकाल लेने के बाद इसका सिर्फ डिफरेंशिएशन होगा। किसी वेरिएबल के साथ अगर नंबर है तो उस नंबर को एज it is छोड़ देना है और फिर उस वेरिएबल का जो का जो है आपको डिफरेंशिएशन करना है। तो देखिए यहाँ पर फोर बाई थ्री लिख दिए, पाई जो है पाई एक वैल्यू है, ठीक है, ट्वेंटी टू बाई सेवन, उसको भी निकाल लेंगे बाहर। उसके बाद हम यहाँ पे डिफरेंशिएशन करेंगे किसका, आर क्यूब का, यानी कि क्या हो जाएगा अब डी, डी तो रहेगा ही ना, डी ही तो है आपका सिंबल, यही बताता है कि डिफरेंशिएशन हो रहा है। हमें आर क्यूब का डिफरेंशिएशन करना है तो डी को रहने देना होगा, और ये जो है हम करेंगे फिर नीचे यहाँ पे डी आर रह जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए आपका क्या होगा, D V by D R equals to four by three pi, ये तो रहेगा ही। अब ये देखिए आर क्यूब, हम एक फॉर्मूला पढ़े हैं कि जब भी किसी वेरिएबल के ऊपर कोई पावर होता है, suppose x to the power five है, तो यहाँ पे n x n minus one का फॉर्मूला लगता है, ठीक है, डिफरेंशिएशन का, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, पावर पहले लिखाएगा और फिर एक्स पावर में आपका एक माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, five x to the power four, ये आपका एग्जाम्पल के तौर पर। अब यही चीज हम अप्लाई करने वाले हैं यहाँ पर, इसका डिफरेंशिएशन होगा तो थ्री लिखेंगे और यहाँ पे आपका आर आएगा थ्री माइनस वन, ठीक है, और बाय में आपका डी आर। अब ये डी आर रहेगा या रह, नहीं रहेगा, तो देखिए ये बिल्कुल भी नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि ये जो है डिफरेंशिएशन होता है तो ये पूरा ये साइन ही है आपका डिफरेंशिएशन का, ये पूरा क्या है आपका डिफरेंशिएशन का साइन है, और किसको कर रहे हो आप वो आप ब्रैकेट में लिखे हैं, ठीक है। तो यहाँ से अब आपका क्या होगा, four by three pi r to the power square, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा। अब देखिए d v by d r आ गया। अब हमें निकालना क्या है, हमें यहाँ पे निकालना है कि अगर आपको जो है यहाँ पे दे रखा है r equals to two units है, ठीक है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको पुट करेंगे, ठीक है। तो हम पुट करेंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, d v by d r equals to यहाँ पे फोर पाई, अब देखिए यहाँ पर आपका फोर पाई बाई थ्री, यहाँ पे r to the power square, ठीक है, ये है आपका। अब देखिए यहाँ से आपको थोड़ा सा क्या ध्यान देना है, देखिए ये जो थ्री है ये यहाँ पे थ्री छूट गया है, ठीक है, सो फोर बाई थ्री और यहाँ पे थ्री आएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये देखिए यहाँ से थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा ना, वही चीज की है। तो यहाँ से आपका फोर पाई आर स्क्वायर आ जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये फोर पाई आर स्क्वायर हुआ। अब यहाँ पे देखिए यही जो है ये यूनिट है, इसमें आपको आर का क्या करना है, आर के जगह पे आपको पुट करना है टू। तो हम यहाँ पे आर के जगह पे टू पुट करते हैं, तो टू का होल स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा फोर पाई और टू का स्क्वायर होता है फोर, तो यहाँ से आपका सिक्सटीन पाई आ जाएगा और यही हो जाएगा हमारा आंसर। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो एक लाइक तो बनता है। चैनल पेज को जरूर चेक कर लीजिएगा and subscribe the channel. Notification के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा सो that कि जो भी हम वीडियोस डालें वो आपको मिलती रहें। प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, उसमें आपको बहुत सारे न्यूमेरिकल्स जो हैं आपके काइनेमेटिक्स, अदरवाइज सारे सब टाइटल्स किए हुए आप देख लीजिएगा। So thank you so much.